मुद्र्यते हे हस्तं प्रक्षाल्य नीचे छोड़ दो अच्युताय नमः। कृतानि शाखानि
Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी सुबह का टाइम है और ये वीडियो है जन्माष्टमी के दिन का। आप सभी को जन्माष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। कान्हा जी आप सभी की मनोकामना पूरी करें, आप सभी को हमेशा खुश रखें। तो जी सुबह का टाइम है और आज का दिन मेरे लिए बहुत ज़्यादा बड़ा दिन था, बहुत ही ज़्यादा बिजी भी था आज का दिन। तो आज मॉर्निंग में इतनी जल्दी उठ गई थी कि बस अभी मन कर रहा था कि सो जाऊं, काफ़ी ज़्यादा थकान हो गई थी मुझे सुबह से काम करते करते। आज सुबह साढ़े चार बजे की मैं उठी हुई हूँ, बस लगातार घर के काम, घर के काम। सुबह पूरे घर की क्लीनिंग हुई है। कोई भी अच्छा दिन होता है तो वैसे भी घर की क्लीनिंग से ही शुरुआत होती है हमारी सुबह की। और आज तो इतना बड़ा दिन है, कृष्ण जन्माष्टमी है, साथ में मुझे आज अपने न्यू मंदिर का उद्घाटन करना है, तो उसके लिए हमने घर में एक पूजा रखवाई है। तो इसी वजह से सुबह जल्दी उठ के मुझे सारे काम जल्दी जल्दी निपटाने थे। नौ बजे पंडित जी को आना था घर पे। मैं चाहती थी कि उससे पहले मैं सारे कामों से फ्री हो जाऊं, जैसे घर की सफाई और जो भी भोग में खाना बनेगा सब कुछ बना के मैं तैयार हो जाऊं, ताकि फिर मुझे बार-बार ना ये ना होना पड़े कि मुझे ये करना है वो करना है, क्योंकि फिर सारे काम खुद से ही करने होते हैं। एक बार अगर मैं पूजा में बैठ जाऊंगी तो फिर मेरे लिए उठना मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए मैंने सारे काम अपने जल्दी निपटा लिए थे और आराम आराम से सारे काम करे थे, क्योंकि जल्दी उठने के ना ढेर सारे फ़ायदे होते हैं। अगर आप टाइम से उठ जाते हैं तो आपके सारे काम टाइम टू टाइम हो जाते हैं। मंदिर वाले रूम में ही हमें आज अपनी पूजा करवानी है, तो मंदिर वाले रूम को थोड़ा सा मुझे खाली करना है। फ्रिज रखा है मंदिर वाले रूम में, आप सबको पता ही है, तो वहाँ पे बैठने के लिए जगह नहीं थी तो मैंने वहाँ से फ्रिज को हटा दिया है। वैसे सोच रही हूँ फ्रिज यहाँ पे भी ना ठीक लग रहा था, और आप लोग कमेंट करके बताना कि फ्रिज यहाँ पे कैसा लग रहा है, नहीं तो मैं सोच रही हूँ फ्रिज को यहीं पे रहने देते हैं, क्योंकि जो मेरा मंदिर वाला रूम है वहाँ पे फिर ना बहुत ज़्यादा हौच पौच हो रहा है, जगह नहीं हो रही बिल्कुल भी, तो सोच रही हूँ फ्रिज को यहीं रहने देते हैं। फ़िलहाल के लिए फ्रिज को मैंने यहाँ पे रख दिया है, और जब तक मेरे घर में और लोग उठे, बच्चे उठे, बच्चों के पापा उठे, तब तक मैं सारे कामों से फ्री हो गई थी, क्योंकि सब लोग उठ जाते हैं ना तो काम करने में फिर प्रॉब्लम होती है। तो मैंने सबके सोते सोते ही अपना सारा काम निपटा लिया था काफ़ी जल्दी उठ के। क्लीनिंग वगैरह का मैंने कुछ भी सूट नहीं करा क्योंकि डेली डेली वही हो जाता है। तो आज मैंने मॉर्निंग का रूटीन कोई भी सूट नहीं करा। बस अब मैं जब मैं नहा धो के फ्री हो गई थी उसके बाद भी थोड़ा बहुत काम बचे थे जो मुझे करने थे, तो वो काम मैंने अपने शुरू कर दिए हैं।
मंदिर मैंने मॉर्निंग में साफ़ नहीं करा था, तो ये है हमारा न्यू मंदिर जो आज जिसकी हमें आज पूजा करनी है, इसके लिए ही आज हमने घर में पूजा रखवाई है। क्योंकि बोलते हैं जब घर में न्यू मंदिर आप लाते हैं, चाहे आप मंदिर कैसा भी लो, न्यू जैसे ख़रीदते हैं हम, तो हमें घर में एक छोटा सा पाठ ज़रूर कराना चाहिए और इसी बहाने घर में थोड़ा सा ना पूजा पाठ भी हो जाती है, क्योंकि ये मौका कभी कभार ही मिलता है जब हम अपने घर में पूजा पाठ करवाते हैं, हवन करवाते हैं। वैसे तो हवन वगैरह बीच में होना चाहिए पर नहीं मिल पाता ना इतना टाइम, इसी बहाने हमारे घर में आज हवन भी हो जाएगा, तो मेरे को बहुत खुशी थी इस चीज़ की। तो मंदिर मैंने मॉर्निंग में क्लीन नहीं करा था क्योंकि मुझे ये था कि मैं पहले नहा धो लूँ, उसके बाद ही मैं मंदिर में हाथ लगाऊँ। मैंने नहाने के बाद पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव कर लिया था, उसके बाद ही मैंने खाना और मंदिर की क्लीनिंग वगैरह बाद में करी थी। अब यहाँ पे मंदिर को क्लीन करने के बाद मैंने सारे लोगों को उठा दिया था घर में, बच्चों को, बच्चों के पापा को। तो बस वो लोग अपना नहाएंगे धोएंगे, उनको तो और कोई काम नहीं था, मतलब सारे काम मेरे हाथ के ही हैं। तो वो लोग अपना नहा धो लेंगे ना, तो ये भी मेरा एक काम निपट जाएगा, क्योंकि फिर सब लोग नहा धो लेते हैं। बेड वैसे ही फैला था हमारा, तो बेड मुझे ठीक करना था, तो मैंने सबको उठा दिया है, बारी बारी से सभी लोग नहा लेंगे। तब तक मैं यहाँ पे मैंने आटा लगा लिया था और मैं बना रही हूँ हलवा। तो हलवे के लिए पहले मैं सोची थी खीर बनाओ, फिर मैंने कहा नहीं यार, मंदिर में भगवान जी को हलवा पूड़ी का ही भोग लगता है, तो सोचा क्यों ना हलवा पूड़ी ही बनाया जाए। तो यहाँ पे मैं हलवा पूड़ी और साथ में काले वाले चने बनाऊंगी ड्राई, और बनाऊंगी आलू की ग्रेवी वाली सब्जी। तो मैंने यहाँ पे घी ले लिया है, घी में मैंने हल हलवे के लिए जो सूजी थी ना वो डाल दी है। सूजी को पहले मैंने छान लिया था क्योंकि आजकल बरसात का मौसम है, ऐसे में कीड़े वगैरह पड़ जाते हैं ना सूजी वगैरह में और जैसे आटे में। तो एक बार मैंने छान लिया था, मुझे ये था अगर कीड़े वगैरह निकलेंगे तो मैं उसको हटा दूंगी। न्यू पैकेट मैंने पतिदेव से मंगा लिया था, उससे बनाऊंगी, पर ये ख़राब नहीं हुई थी सूजी, तो मैं इसी से ही बना रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए मंदिर के लिए प्रसाद बना रही थी, तो मैंने अपनी चुनरी भी डाल दी है। पिछोड़ा है ये हमारे उत्तराखंड के लोगों में, जैसे कोई भी पाठ पूजा होती है तो इसके बिना सुहागन औरतों की पूजा अधूरी होती है, ये पिछोड़ा हमें ज़रूर डालना पड़ता है। तो मंदिर के लिए भोग बन रहा था, सोचा उसको डाल के ही मैं भोग की थाली तैयार करूं। यहाँ पे मैंने ना सूजी को अच्छे से भून लिया है, काफ़ी देर तक भूना है क्योंकि सूजी को काफ़ी देर तक भूनना पड़ता है। तो सूजी को भूनने के बाद मैंने गर्म पानी कर लिया था, उसमें गर्म पानी ऐड कर दिया है। गर्म पानी जितना मुझे चाहिए था उतना डाल दिया है। अब मैंने इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी ऐड कर दी है और चीनी डालने के बाद इसको हम थोड़ा देर चलाएंगे और और sujikahalwa बनके बिल्कुल तैयार है, क्योंकि sujikahalwa बस भूनने की ही प्रोसेस उसमें थोड़ा सा लेंदी होती है, उसके बाद हलवा जल्दी बन जाता है। तो यहाँ पर हलवा बनके तैयार है।
इसमें मैंने डाल दिए हैं ढेर सारे बादाम को कूट के और ड्राई फ्रूट अभी घर में कुछ नहीं थे तो मैंने बस बादाम डाल दिए हैं अच्छे से इनको कूट के। फिर ऊपर से मैंने इसमें दो तीन चम्मच घी डाल दिया था। बहुत टेस्टी बनता है इस तरीके से हलवा। वैसे मैं अपनी तारीफ़ नहीं करूँगी, पर हलवा मैं जब भी बनाती हूँ तो हलवा मेरे हाथ का काफ़ी टेस्टी होता है। ये चीज़ मैंने खुद भी देखी है और खा के भी ना पता चल जाता है हलवा काफ़ी टेस्टी बना था। हलवा बनाने के बाद मैंने मंदिर के लिए पूड़ियाँ बनानी थी, उसके लिए मैंने सात लोई बनाई थी। तो वो लोई का मैं अभी पूड़ी मैंने नहीं बनाई है क्योंकि पंडित जी के आने में अभी थोड़ा टाइम था। मैं किचन के काम से फ्री हो गई थी। मैंने वहाँ पे जो है आलू भी बॉईल करके रखे थे, आलू की सब्ज़ी नहीं बनाई है, हलवा बना दिया था मैंने, आटा लगा दिया था, बाकी तैयारी कर दी है जैसे कटिंग वगैरह की वो सारी। और अब मुझे ये मुझे ये था पंडित जी के आने से पहले ना मैं ये सोफ़ा वगैरह ठीक कर लूँ, क्योंकि घर में अगर हम पूजा कराते हैं तो घर की हर चीज़ साफ़ सुथरी होनी चाहिए। तो मैंने अपने सोफ़ा कवर वगैरह सब कुछ वॉश करने के लिए डाल दिए थे, वॉश करे नहीं थे। सुबह मैंने मशीन नहीं लगाई, मैंने मशीन का काम छोड़ दिया। एक तो साड़ी पहनी थी तो काम करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही थी, क्योंकि साड़ी पहनने की हैबिट है नहीं बिल्कुल भी, और फिर साड़ी पहन लो फिर ये लगता है यार काम कैसे होगा। तो मैंने मशीन नहीं लगाई थी। कपड़े धुलने में तो और ज़्यादा फिर पानी पानी सा हो जाता है ना, पूरे कपड़े भी ख़राब होते हैं। तो वो काम मैं आराम से बाद में करूँगी जब पूजा हमारी अच्छे से निपट जाएगी, पूजा अच्छे से संपन्न हो जाएगी, उसके बाद मशीन वगैरह का काम मैं शाम के टाइम ही देखूंगी। आलू मैंने मॉर्निंग में बॉईल कर दिए थे, नहाने के बाद ही आलू भी मैंने बाद में ही बॉईल करे थे। आज मैंने नहाने से पहले किचन में पैर भी नहीं रखा, ना तो कुछ बनाया, मतलब अपने लिए एक कप चाय तक नहीं बनाई थी। मुझे ये था पहले नहा धो लो, उसके बाद ही मैं अपना किचन में घुसूँगी। जब तक मैंने घर में गंगा जल नहीं छिड़का था तब तक मैंने कोई भी खाना वाना बनाने का काम नहीं करा था। तो यहाँ पे ना मैं अब आलू छील लूँगी। आलू बिल्कुल ठंडे हो गए थे क्योंकि काफ़ी देर पहले मैंने इनको बॉईल कर लिया था, फिर मैंने इनको पंखे के नीचे रख दिया था ताकि ये थोड़ा सा ठंडे हो जाए। तो आज जैसे मंदिर के लिए खाना बनेगा ना, भोग की थाली बनेगी तो खाना बिल्कुल सिंपल सा बनेगा, कोई प्याज वगैरह लहसुन कुछ नहीं पड़ेगा इसमें। बस मैंने जीरे और हींग का तड़का लगाया है, दो दाने टमाटर डाल दिए थे और अब इसमें मैंने क्रश करे हुए, मतलब इनको हाथ से मैंने मसल लिया था हल्का सा। तो बस आलू डाले और यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दिया। अब ये आलू को हम एक बॉयल आने तक पकाएंगे और सब्जी बनके तैयार हो जाएगी। इस बीच में मैंने मंदिर के लिए पूड़ी भी बना दी थी और मंदिर में मैंने प्रसाद दे भी दिया था पंडित जी को। सारा खाना बन गया था। काले वाले चने भी बनाए थे मैंने, सूखे बिल्कुल जो काले चने बनते हैं उसका कोई वीडियो नहीं बनाया क्योंकि वो चने बिल्कुल सिंपल से बनते हैं, ना कोई प्याज टमाटर कुछ नहीं पड़ता उसमें। तो मैंने चने बनाए। उसके बाद पंडित जी भी आ गए थे तो मेरा ही वेट हो रहा था कि आ जाओ पूजा में बैठने के लिए। तो मैं अपने सारे कामों से फ्री होके बैठ गई हूँ अब, क्योंकि पूजा कम से कम एक डेढ़ घंटे की चलेगी, तो इस बीच में मैं यहाँ से उठ नहीं सकती हूँ।
मुच्यते हे हस्तं प्रक्षाल्य छोड़ अच्युताय नमः पीनाय अच्युताय नमः केशवाय नमः नारायण नमः गोविंदाय नमः दामोदराय नमः। फिर दो हस्तं प्रक्षालयत ओम अच्युताय नमः केशवाय नमः नारायण नमः गोविंदाय नमः दामोदराय नमः। फिर हाथ धो लो पुनः हस्तं प्रक्षालयत ओम हरि ओम महा। फिर हस्तं प्रक्षालयत ओम हस्तं प्रक्षालयत छोड़ो बेटा। अच्युताय नमः केशवाय नमः नारायण नमः गोविंदाय नमः दामोदराय नमः। भगवान पुंडरीकाक्षा मंत्राय सूची छोड़ो। हस्तं छोड़ दो ये पीना है, ठीक है। अच्युताय नमः केशवाय नमः नारायण नमः गोविंदाय नमः दामोदराय नमः। भगवान फिर हाथ धो। हरि ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। ओम अपवित्र पवित्रो वा सर्वस्तामगतोऽपि वा याश्मद्रं पुंडरीकाक्षाभन्त्राशुचिः पुनातु पुंडरीकाक्षातं पुनातु पुंडरीकाक्षातं महापुनातु पुंडरी।
तो चलिए यहाँ पे हमारी पूजा हो गई है स्टार्ट और पंडित जी को सारा सामान दे दिया था पतिदेव जी ने। और हमारे नेबर्स रहते हैं कोई भैया, वो ना यहाँ पर अकेले रहते हैं, उनकी फैमिली नहीं रहती यहाँ पे, तो उन्होंने भी आज छुट्टी करी थी, तो हमने उनको भी इनवाइट कर दिया था। और इनवाइट क्या करा था, मतलब उनकी वजह से ना काफ़ी हेल्प हो गई थी हमारी, क्योंकि हम तो पूजा में बैठ गए थे दोनों हस्बैंड वाइफ। फिर उसके बाद ये होता है ना, कभी पंडित जी को कुछ चाहिए होता है, कभी कुछ चाहिए होता है, तो फिर हम तो उठ नहीं सकते थे, तो उन्होंने बहुत हेल्प करी। दो बार वो मार्केट गए और कुछ ना कुछ सामान ना रह जाता है जैसे, और फिर जो भी हवन के लिए सामान था जैसे मिट्टी वगैरह लानी होती है, बहुत ज़्यादा हेल्प हो गई थी उनकी वजह से, तो सारा काम उन्होंने ही देखा था। तो इसी वजह से हमारी अच्छे से जो है हमारी पूजा भी हो गई थी। तो चलिए हम लोग बैठ गए हैं चारों लोग पूजा में, मैं और मेरे हमारे बच्चे, मतलब चारों लोग पूजा में बैठ गए थे। और बच्चे भी ना बहुत ज़्यादा खुश थे, क्योंकि इस तरीके से बच्चे भी ना कभी कभार घर में पूजा पाठ देखते हैं, जैसे हम हवन वगैरह कराते हैं तो बच्चों के लिए भी थोड़ा सा न्यू न्यू सा होता है ये सारी चीज़ें। बच्चों की खुशी का भी ठिकाना नहीं था। और आज जन्माष्टमी थी, मैंने बच्चों के लिए राधा कृष्णा वाले कपड़े नहीं लिए थे इस बार। अक्रिस के पास तो थे भी, पर उसको पहनाए नहीं थे, क्योंकि बच्चे जब बड़े हो जाते हैं ना तो वो पहनना पसंद नहीं करते। तो फिर मैंने कहा चलो ठीक है, जो आपको पहनना है आप वो पहन लो, क्योंकि फिर बच्चों की थोड़ा सा उनकी भी पसंद का ध्यान देना पड़ता है। जब बच्चे बड़े हो जाते हैं ना, उनके हिसाब से ही सोचना पड़ता है। अक्रिस को कुर्ता पैजामा पहनाया था मैंने और बिट्टू ने अपना ये सरारा था उसका वो पहना हुआ था। तो बस सभी लोग आराम से अपनी पूजा पाठ को एंजॉय करते हैं। बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है ना जब घर में हम इस तरीके से हवन कराते हैं, बहुत ज़्यादा शांति मिलती है दिल को, बहुत ही अच्छा लगता है।
विघ्न कर्ण मंगल हरण मंगल मूर्ति गणराज। प्रथम निमंत्रण आपको गणपति महाराज, ब्रह्मा विष्णु रुद्रेंद्र से सर्वप्रथम हो आप। प्रथम निमंत्रण आपको गणपति महाराज।
पूजा शुरू करने से पहले यहाँ पे पतिदेव जी को पंडित जी जनेऊ पहनाएंगे, क्योंकि बिना जनेऊ पहने हुए पूजा पाठ में नहीं बैठते हैं। जब आपका बरमंद हो जाता है तो यहाँ पे जनेऊ लेके आए थे पंडित जी, तो अभी पहले ना हस्बैंड जी जनेऊ पहन लेंगे।
यज्ञोपवीतं परमं पवीतं प्रजापति असहजं पुरुषात् आयुष्यमग्रं प्रथमोच्च शुभ्रं यज्ञोपवीतं बलमोऽस्तु तेजः। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमो नमः।
तो चलिए जी, यहाँ पे जनेऊ हस्बैंड जी ने पहन लिया है और जनेऊ थोड़ा देर के लिए पहनेंगे क्योंकि जनेऊ पहनने के बिना बहुत ज़्यादा नियम होते हैं, आपको कई जगह पे नहीं जाना होता, बहुत ज़्यादा इसके नियम करने पड़ते हैं, तभी आप इसको कंटिन्यू पहन सकते हैं। पर शहर में रह के ये सारे नियम नहीं हो पाते और मेरे तो हस्बैंड का काम भी ऐसा है, हॉस्पिटल लाइन है, तो ऐसे में तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होता जनेऊ हमेशा पहनना। तो पूजा करते टाइम हस्बैंड जी पहनते हैं, फिर निकाल के रख देते हैं। और बस यहाँ पे थोड़ा सा जो भी मंत्र वगैरह पढ़ने होते हैं वो पंडित जी कर रहे हैं। उसके बाद हम लोग करेंगे, भगवान जी को स्नान कराएंगे। तो यहाँ पे भगवान जी को स्नान कराने की तैयारी अब चलेगी। तो देखिए यहाँ पे भगवान जी को स्नान करा दिया है और मैं लेके आई थी शेरा वाली माता की मूर्ति। कई लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि दीदी आपने शेरा वाली माता मतलब ला रखी हो, आप कान्हा जी लड्डू गोपाल को क्यों नहीं लाए, जन्माष्टमी का दिन है, लड्डू गोपाल ज़रूर लाने चाहिए आपको। तो मैं आपको बता दूं, मेरे पास लड्डू गोपाल जी पहले से ही हैं और मैं हर साल उनके लिए जैसे मैं अच्छे से करती भी हूँ जन्माष्टमी का त्यौहार, उनके लिए हमेशा नए वस्त्र लाती हूँ जन्माष्टमी पे और बस उनके नए वस्त्र हम उनको पहनाएंगे। तो पंडित जी ने बोल दिया था जैसे जन्माष्टमी का दिन है और आप अभी कान्हा जी को भी ना स्नान करा दो, जो भी नई मूर्ति ला रखे हो उनको स्नान करा के रख लो। तो वो अस्त धातु वाली मूर्ति हम लेके आए थे माता रानी की, वो है, और साथ में कान्हा जी को भी स्नान करा दिया था। और एक गणपति जी सॉरी बजरंग बली जी की मूर्ति थी एक, तो वो भी थी अस्त धातु वाली, तो बस इनको हमने स्नान करा दिया है। और पंडित जी बोले थे इनको प्यार से नहला के इनको प्यार से स्नान कराओ और अच्छे से इनको ड्राई मतलब पोंछ लो किसी साफ कपड़े से, नया कपड़ा होना चाहिए था इसके लिए। तो बहुत अच्छा लगता है ना इस तरीके से जब हम भगवान जी को स्नान करा रहे थे ना, तो बहुत अच्छा लग रहा था। और माता रानी के लिए, कान्हा जी के लिए मैं नई ड्रेस भी लेके आई थी कल, तो वो भी हम अब इनको पहनाएंगे। इसके बाद हम इनको मंदिर में इनके स्थान पे प्रवेश करवाएंगे। पहले तो मुझे पता भी नहीं था कि इतने सारे नियम होते हैं। जैसे जैसे आप घर गृहस्थी के वो करते हो ना, मतलब घर गृहस्थी संभालने लगते हो, धीरे धीरे आपको सारी चीज़ें पता चलती हैं कि कौन सी चीज़ को कैसे करना होता है। तो यहाँ पे हस्बैंड जी ने मूर्ति के लिए भी ना काफ़ी देखा था, तो बहुत सारे लोगों ने बोला कि अष्ट धातु की मूर्ति घर में होनी चाहिए, अच्छी मानी जाती है। और इतनी भारी है ये मूर्ति, बहुत ज़्यादा हैवी है। ये मिलती भी वेट के हिसाब से ही है, थोड़ा सा महंगी मिलती है, पर हाँ वही है, भगवान जी की मूर्ति है, तो ये चीज़ तो हम बार बार लेते नहीं हैं। तो इस बार हमें ये था कि हम एक मूर्ति लेंगे, पर वो बहुत ही सोच समझ के और अच्छी सी लेंगे।
अपनी सामग्री बच्चे नीचे मत गिराना बस, है ना, जो नीचे छोड़ जाएगा उसे ऊपर नहीं चढ़ाना, ठीक है?
भगवान जी को यहाँ पे मंदिर में बिठा दिया है।
जब तक हवन होगा जब तक थोड़ा थोड़ा बोलना, ठीक है?
जितनी बार स्वाहा बोलेंगे थोड़ा थोड़ा बिल्कुल।
ऐसे डालना, ऐसे।
यूं डालना है,
स्वाहा।
यूं डालते हैं, ऐसे डालते हैं।
सर्वगणानां त्वा गणपतिगुं हवामहे, प्रणं त्वा प्रभृतिगुं हवामहे स्वाहा। निधीनां त्वा निधिगुं हवामहे, वसो मम आहं जानि गर्भधम्मा स्वाहा। अम्बे अम्बिके अम्बालिके नमानि जगच्चन सुसत्यः सुभद्रिकां कान्तिनिवासिनीं स्वाहा। ओम श्री चते लक्ष्मी सौम्यां बहुरात्रि पार्श्वे मित्राणि रूपमजिनो स्वाहा। देवा माता जाकी पार्वती पिता हार चढ़े पुष्प चढ़े और चढ़े मेवा, लड्डवन का भोग लागे संत करे सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेव। महामनोजवं मारुतुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयोद्धमोघं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। परिकर्मा कल्लु यानि कानि च पापानि जन्मधारे कृतानि चातानि शरणं तु प्रदक्षिणं पदे पदे। हे बैठ जाओ। जलेन शीतलेन आत्माभिवन्दनं देवताभिवन्दनं मन्त्रस्तेजो वहित्यम् एकीकृतां ब्रह्म आरार्तिकम् इदं देवं गृणां परमेश्वरि आरार्तिकम्।
तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही अच्छे से हमारी पूजा हो चुकी है और बहुत ज़्यादा खुश हूँ मैं आज, बहुत अच्छा लग रहा था। तो चलिए अभी इस वीडियो को ना मैं यहीं पे रोकूंगी, इससे आगे का जो भी वीडियो है वो आपको कल देखने को मिलेगा। फिलहाल आज की वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे। उम्मीद करूँगी आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोग अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। Bye bye and take care.